Glass and crockery business management soft के लिए आज हम हमारे billing Software Guru के ऊपर सॉफ्टवेयर लॉन्च कर रहे हैं। हमारे billing Software Guru की वेबसाइट पर आप चले जाइए, यहाँ पर रिटेल एंड होलसेल सेगमेंट में ग्लास एंड क्रॉकरी दिखेगा। यहाँ पर हमने ये सेपरेट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है, glass and crockery business management software. ये सॉफ्टवेयर के अंदर सभी डिटेल्स है, रिटेल, होलसेल, सेल्समैन, आइटम की डिटेल, कैटेगरी वाइज सब ग्रुप्स। इसके अंदर ही point of sale billing, barcode based billing भी आपको मिल जाएगा दोस्तों। इसी सॉफ्टवेयर के अंदर आपको आइटम मास्टर, उसके अंदर ग्रुपिंग, ये सब डिटेल भी हम देने वाले हैं। इसी सॉफ्टवेयर के अंदर इस टाइप के बारकोड लेबल भी आप प्रिंट कर सकते हो। सॉफ्टवेयर के अंदर जो इनवॉइस बनेगा वो ऑटो व्हाट्सएप हो जाएगा, एपीआई उसकी इंटीग्रेटेड आएगी। इसी सॉफ्टवेयर में ए फोर साइज के होलसेल के इनवॉइस की डिज़ाइन भी है और रोल यदि पॉइंट ऑफ सेल के लिए निकालना है तो वो भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसी सॉफ्टवेयर के अंदर इन्वेंट्री मैनेज कर पाओगे, स्टॉक कितना आया कितना गया लेबलिंग के साथ। जीएसटी के पूरे रिपोर्ट्स इसी सॉफ्टवेयर में हमने दिए हुए हैं दोस्तों। अकाउंटेंट के पूरे reports, income, expense, bank, trial balance, balance sheet, ये सब चीज़ें हमने इसी सॉफ्टवेयर में दी हुई है। तो download now, check now for free and buy it later, glass and crockery software. आइए देखते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना है। यही है डाउनलोड की लिंक, यहाँ पर चले जाइए। ये रहा SuperERP का ये दो नंबर का जो सॉफ्टवेयर का सेटअप है, ये डाउनलोड कर लीजिए। ये गूगल ड्राइव में चला गया, यहाँ पर से मैं डाउनलोड का बटन दबा रहा हूँ, डाउनलोड एनीवे का बटन दबा दिया। ये सेटअप फाइल डाउनलोड हो रही है दोस्तों, फटाफट डाउनलोड हो जाएगी। सेटअप फाइल डाउनलोड हो गई है दोस्तों, यहाँ पर डन लिख के आ गया, ये मैं फोल्डर में चला गया और ये सेटअप की फाइल जो है उसको मैं यहाँ पर स्क्रीन पे लेके आ जा रहा हूँ। ये रही, ये सेटअप की फाइल को डबल क्लिक कर लो, रन एनीवे, नेक्स्ट। यहाँ पर डी ड्राइव के अंदर आप ये इंस्टॉल करो, SuperERP करके फोल्डर बना लेगा। नेक्स्ट, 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 इंस्टॉल। अब ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो सॉफ्टवेयर तो क्रिएट हो गया, डेस्कटॉप पे आइकन भी आ गया SuperERP, लेकिन इसको लॉन्च नहीं करना है। अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसको डिलीट कर देते हैं। यहाँ पर हमें ओपन फाइल लोकेशन प्रेस करना है तो ये SuperERP फोल्डर में आ जाएगा। यहाँ पर सेटअप करके फोल्डर है जिसके अंदर ये सपोर्ट सेटअप है जो चलाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको भी डबल क्लिक करके इंस्टॉल करना पड़ेगा दोस्तों। Next install.
ये देखो फटाफट इंस्टॉल हो जाता है, हो गया फिनिश। अब जाके आप ये सॉफ्टवेयर को स्टार्ट कर सकते हो। SuperERP को मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ, मैंने कंटिन्यू दबा, क्रिएट ए न्यू कंपनी। यहाँ पर आप आपकी कंपनी का नाम, एड्रेस, सिटी नेम, स्टेट और आपका मोबाइल नंबर, इतनी चीज़ें डाल दीजिए। यदि आपके पास जीएसटी नंबर है बिजनेस का तो यहाँ पर सीधा जीएसटी नंबर ही टाइप कर दीजिए। ये जीएसटी नंबर लिख के एंटर करोगे, पूरी डिटेल आपके फॉर्म की आ जाएगी। आपका मोबाइल नंबर डाल दीजिए और ये क्रिएट कंपनी का बटन दबा दीजिए। ये कंपनी क्रिएट हो गई। देखो कितना फास्ट काम हो रहा है। डबल क्लिक करके मैं लॉगिन कर रहा हूँ। यूज़र आईडी एक है, पासवर्ड भी एक है, लॉगिन। ये सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया। यहाँ पर मास्टर है, यहाँ पर आइटम है। यहाँ पर आप आइटम क्रिएट करते जाओ, जैसे ग्लास सेट। यहाँ पर प्रोडक्ट के ऊपर जो भी जीएसटी परसेंटेज लगता है वो सिलेक्ट कर लो। यहाँ कंपनी का नाम सिलेक्ट कर सकते हो, ग्रुप भी बना सकते हो। यहाँ पर किचन वेयर, किचन एसेसरीज, इस तरीके से आप अलग-अलग ग्रुप क्रिएट कर सकते हो दोस्तों। पीसी इसमें आ गया, एचएसएन कोड, यदि आप होलसेल का काम करते हो तो एचएसएन कोड डाल दो। यहाँ पर परचेज प्राइस आ गया इसका और यहाँ पर इसका सेल्स प्राइस आ गया, ये एमआरपी आ गई। यहाँ पर मेरे पास इनिशियल स्टॉक कितना पड़ा हुआ है वो भी डाल सकते हो। ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू आ गई। प्रोडक्ट ब्रांडेड है तो उसका बारकोड भी यहाँ पे स्कैन करके डाल सकते हो, नहीं तो सॉफ्टवेयर अपना खुद का बारकोड बना लेगा। ये मैंने सेव कर दिया, ओके कर दिया, क्लोज कर रहा हूँ। यहाँ मैं ओके दबाऊंगा, ये देखो प्रोडक्ट दिख रही है। बारकोड के बटन के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, ओके करूंगा, ये सिलेक्ट कर लिया प्रोडक्ट और अब मैं प्रिंट दबाऊंगा तो इसका मुझे बारकोड का लेबल भी बना देगा, जो ये प्रोडक्ट में प्रोडक्ट के ऊपर ये मैं स्टिक कर सकता हूँ। बारकोड लेबल सभी साइज़ के अलग-अलग डिज़ाइन के आप अवेलेबल है, आप कस्टमाइज़ करवा सकते हो इसी सॉफ्टवेयर के अंदर। अब ट्रांजैक्शन में चले जाते हैं। ट्रांजैक्शन में देखो सेल हो गया, sale return, sale order, point of sale के अंदर जाकर आप इनवॉइस बना सकते हो सीधा बारकोड करके इसी तरीके से। ये देखो यहाँ पर टेंडर भी दिए हुए हैं, cash, credit card, e wallet. यहाँ पर से सेव का बटन दबाना है। पूछेगा do you want to print, हमें यस दबाना है। ये देखिए ये इस तरीके से पूरा प्रीव्यू आ गया, मतलब आपका इनवॉइस रेडी हो गया दोस्तों। इसी तरीके से होल सेल का इनवॉइस बनाना है तो सेल में जाकर आप बना सकते हो। यहाँ पर परचेज है, परचेज में स्टॉक ऐड हो जाएगा, debit note, credit note, purchase order, quotation, payment, receipt, bank, journal entry, ये सब ट्रांजैक्शंस इसके अंदर अवेलेबल है। रिपोर्ट्स के अंदर, फाइनल रिपोर्ट्स के अंदर trading account, profit and loss, balance sheet, सब रिपोर्ट्स अवेलेबल है।
यहाँ पर trial balance, auto collection report, day book, ledger, monthly summary, account books के रिपोर्ट्स है और इन्वेंट्री में सेल रजिस्टर के बहुत सारे रिपोर्ट है, sale summary analyse, purchase summary analyse, point of sale, ये सब डिटेल्स भी इसी सॉफ्टवेयर में अवेलेबल है। स्टॉक रिपोर्ट में specific stock report, stock summary, item wise stock, stock statement, ये सब चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है। हर एक चीज़ का प्रिंट निकल जाता है और एक्सेल के अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है दोस्तों। तो ये एक बहुत ही बढ़िया फीचर है। जीएसटी रिपोर्ट के अंदर GSTR one, three B, two, ये सब डिटेल भी इसी सॉफ्टवेयर के अंदर हमने दे के रखी हुई है। तो कुल मिला करके SuperERP सॉफ्टवेयर के अंदर ये सब फीचर्स अवेलेबल है जो आप एक glass and crockery business manage करने के लिए आपको जो चाहिए वो सब मिल जाएगा। हम इसका पर्सनल आपको पूरा डेमो दिखाएंगे, पूरा इंस्टॉल करके देंगे, आपको पूरा सॉफ्टवेयर सिखाएंगे, आपके समझ में आता है तो आपको इसको बाय करना है। हमारे WhatsApp number nine seven two seven nine triple five one four के ऊपर आप हमें व्हाट्सएप करके इसकी ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। Thank you very much. इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की फ्री लिंक दी हुई है, वहाँ से आप इसका डेमो वर्जन डाउनलोड कर सकते हो। Have a good day.